तो गाइस अगर तुम भी चाहते हो कि तुम्हारी सारी बुलेट्स बंदे के सिर्फ और सिर्फ हेड पे कनेक्ट हो, तो तुम्हें एक चीज सीखनी पड़ेगी जिसे हम कहते हैं aim lock. अब aim lock सीखना है ना एकदम ईजी चीज है, मैंने भी इसके ऊपर एक वीडियो पहले बना रखी है, लेकिन शायद उसमें मैंने हैंड कैम के थ्रू नहीं समझाया था। तो आज है ना हम हैंड कैम के थ्रू देखने वाले हैं कि तुम अपने एम को लॉक कैसे कर सकते हो, अपना aim lock है ना कैसे इंप्रूव कर सकते हो। तो मैं ड्रिल्स भी बताऊंगा, तो मैं हैंड कैम के थ्रू समझाने भी वाला हूँ, तो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना एंड शुरू करते हैं वीडियो को without wasting any more time. Let's get started. तो गाइस सबसे पहले मैं तुम्हें समझा देता हूँ कि aim lock बेसिकली होता क्या है। तो गाइस जितनी भी तुम बुलेट्स फायर करते हो उनमें से ज्यादा से ज्यादा गोली अगर बंदे की तुम कनेक्ट कर पाते हो तो कहीं ना कहीं तुम्हारा जो एम है ना वो तुमने लॉक करना सीख लिया है, बंदे को तुमने अच्छे से ट्रैक करना सीख लिया है। क्योंकि बंदे को अगर तुम ट्रैक नहीं कर पाओगे तो तुम्हारी बुलेट्स भी कनेक्ट नहीं होगी। इसका मतलब तुम्हारा जो aim lock है या फिर एम ट्रैकिंग है, बेसिकली सेम चीज़ है ये दोनों, तो वो दोनों चीज़ें तुम्हारी बेकार है। तो अगर तुम सारी बुलेट्स हेड पे कनेक्ट कर देते हो तो तुमने भाई aim lock पहले से मास्टर कर रखा है, कोई दिक्कत तुम्हें नहीं होगी। अगर तुमने ये चीज़ नहीं सीखी है तो तुम्हारा भाई अभी सिखा देता है तुम्हें। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस वाली जगह पे। अब यहाँ पे ना तुम नोटिस करोगे कि जैसे मैं जिगल देना शुरू करता हूँ ना तो मेरा जो एम है ना वो भी मेरे साथ जिगल करता है। अब I know ये तुमने पहले भी कई वीडियोस में देख रखा होगा, लेकिन गाइज यही होती है हमारी aim lock की शुरुआत। तो ये चीज़ हमें सबसे पहले है ना सही कर लेनी है। और बहुत सारे लोग ये वाली गलती करते हैं कि जैसे ही वो जिगल देते हैं ना तो उनका जो एम है ना वो भी साथ में जिगल करने लगता है। तो इससे होता क्या है कि ज़्यादातर जो बुलेट जो तुम्हारे बंदे के हेड पे पड़नी चाहिए थी, मतलब एनिमी के हेड पे पड़नी चाहिए थी, वो अभी ना वेस्ट जा रही है। उनमें से एक दो गोली है ना बंदे को कनेक्ट होगी एंड उतने में शायद बंदा तुम्हें मार भी देगा। तो अब यहाँ पे सिंपल सी चीज तुम्हें फॉलो करनी कि तुम्हारा जो एम है ना वो तुम्हें लॉक कर देना है। वो कैसे होगा, बस तुम हैंड कैम देखते जाओ। अब अभी मेरा एम जिगल कर रहा है, लेकिन अभी तुम नोटिस करोगे कि एम है ना एकदम चिपक गया है। तो जैसे ही मैं लेफ्ट जाता हूँ ना तो मेरे फोन को मैं टिल्ट करता हूँ उससे अपोजिट साइड में, ताकि जो एम है ना वहीं पे चिपका रहे। तो अगर मैं राइट जाऊंगा तो मेरा जो फोन है ना वो नीचे की साइड में लेफ्ट में टिल्ट करूंगा। तो ऐसे तुम्हारा जिगल भी चलते रहेगा एंड तुम्हारा जो एम है ना वो बंदे पे चिपका रहेगा। अब I know देखो गाइस बंदा स्टिल नहीं खड़े रहने वाला, बंदा भी जिगल करेगा, लेकिन कहीं ना कहीं इस चीज को तुम अगर मास्टर कर लेते हो तो तुम्हारा जो कंट्रोल है ना क्रॉसर के ऊपर वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया होने वाला है। और गाइस देखो BGMI या PUBG Mobile अगर तुम खेलते हो ना तो यहाँ पे क्रॉसर पे कंट्रोल होना इस गेम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। तो गाइस फिलहाल के लिए हम मान लेते हैं कि तुम्हें अब जी जो मैंने चीज सिखाई ना वो तुमने मास्टर कर लिया है। अब यहाँ पे देखो अभी मैं फिलहाल नॉर्मल जिगल कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरा जो एम है ना वो एडजस्ट नहीं कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे तुम देखोगे कि ना हेड कनेक्ट हो रहा है लेकिन बॉडी है ना ज्यादा कनेक्ट हो रहा है, और अगर बंदा जिगल करेगा तो ये शायद एक आध हेड यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है ना वो वहां पे कनेक्ट होगा भी नहीं। लेकिन गाइस जैसे ही मैं अपना aim lock ऑन करता हूँ ना, एम अपना जो है एडजस्ट करना शुरू करता हूँ, तो यहाँ पे तुम देख सकते हो ज्यादातर जो गोलियां है ना वो बंदे के हेड पे कनेक्ट हो रही है, और यहाँ पे जो एम है ना एकदम हेड पे चिपका हुआ है। तो गाइस काफी ज्यादा ही है ना चीज खतरनाक हो जाती है। और तुम्हें मास्टर इसको बस इतनी सी चीज करनी है कि तुम्हें अपना जो एम है ना इधर से उधर करना सीख लेना है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर जैसे ही तुम लेफ्ट जाते हो तो अपने फोन को तुम्हें राइट की साइड टिल्ट करना है, अगर तुम राइट जाते हो तो तुम्हारे फोन को तुम्हें जो है उसके अपोजिट साइड करना है। तो एकदम सिंपल सी चीज है और नॉन जायरो प्लेयर भी इसको कर सकता है, बस उसने जो है अपने फिंगर से जो है अपना एम जो है एडजस्ट करना पड़ेगा।
एंड जायरो यूजर्स के लिए थोड़ा सा ईजी हो जाता है। तो गाइस जैसा कि मैंने बताया कि नॉन जायरो यूजर्स के लिए थोड़ा सा हार्ड रहता है, तो उनके लिए एक छोटी सी टिप मैं दे देता हूँ कि तुम्हारी जो एडीएस की नो स्कोप सेंसिटिविटी है ना, नॉर्मल एडीएस की सेंसिटिविटी, जायरोस्कोप एडीएस नहीं, नॉर्मल एडीएस वाली जो नो स्कोप सेंसिटिविटी है उसे थोड़ा सा कम करके तुम्हें ट्राई करना है। तुम्हें क्या करना है, थोड़ा सा है ना जो भी अपनी सेंसिटिविटी तुमने रखी हुई है पहले उसको नोट कर लेना, कहीं पे लिख लेना उसको जितनी सेंसिटिविटी तुमने रखी है उस वाली की, और फिर है ना थोड़ी सी कम करके उससे 10-15% थोड़ी सी कम करके तुम्हें ट्रेनिंग ग्राउंड या फिर अरेना लगा लेना है और वहाँ पे तुम्हें ट्राई करना है कि अभी तुम्हारा एम है ना ठीक से एडजस्ट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और अगर गाइस तुम्हारा एम पहले बहुत ज़्यादा सेंसिटिव था, लाइक तुम थोड़ी सी उंगली रखते थे तुम्हारा एम इधर से उधर होने लगता था, तो इस चीज़ से है ना तुम्हें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो इसको ट्राई ज़रूर से करके देखना। एंड इन केस गाइस अगर तुम्हारा एम कुछ ऐसा है लाइक जैसे तुम फायर बटन दबाते हो तुम्हारा एम एक जगह अटक जाता है, तुमसे इतनी जल्दी से मूव नहीं हो पाता है, तो तुम्हें ना वो जो सेंसिटिविटी मैंने बताई ना एडीएस नो स्कोप वाली सेंसिटिविटी, वो तुम्हें थोड़ी सी बढ़ा के ट्राई करनी है। तो अगर सेंसिटिव एम ज़्यादा बहुत ज़्यादा हिलता है तो थोड़ी सी सेंसी कम कर देना। अगर जो है एम थोड़ा सा हिलता ही नहीं है, बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा भारी फील होता है, तो तुम्हें सेंसी थोड़ी ज़्यादा करके देखनी है और वहाँ पे तुम्हारा जो aim lock है ना इंप्रूव करने में तुम्हें बहुत ज़्यादा हेल्प होगी इससे। तो गाइस अभी फटाफट से बात कर लेते हैं ड्रिल्स की। अब ड्रिल्स तो मैं बोल रहा हूँ, बस एक ही ड्रिल तुम्हें प्रैक्टिस करनी है, वो तुम मेरे सामने देख ही सकते हो यहाँ पे। और ये चीज़ है ना गाइस तुम्हें करने में इतनी ज़्यादा बोरिंग लगने वाली है ना, तुम मतलब मुश्किल से ना इसको 2-3 मिनट भी प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, लेकिन ये चीज़ इतनी ज़्यादा इफेक्टिव है कि अगर तुमने इसको 10-15 मिनट प्रैक्टिस कर लिया ना तो तुम्हारा काम है ना भाई एकदम हो जाएगा। तुम्हारा जो एम है ना वो ट्रैक करना तुम सीख जाओगे। तो बस इसको करते टाइम एक सिंपल सी चीज़ फॉलो कर लेना कि तुम्हारी जो क्रॉसर का बीच वाला डॉट है ना, इसको तुम्हें इस बंदे के जो है हेड पे रखना है, लाइक जो भी टारगेट तुम्हारे सामने है इसके हेड पे रखना है बीच में एकदम, और फिर उसको ट्रैक करते रहना है और धीरे धीरे ना तुम देखोगे कि तुम्हारी ट्रैकिंग है ना कितनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। एंड इसके अलावा जो एक सबसे पहले मैंने तुम्हें ड्रिल करके दिखाई थी वो भी तुम प्रैक्टिस कर सकते हो। तो बस ये दो ड्रिल है ना तुम्हें कर लेनी है, और प्रैक्टिस भी ऐसा नहीं बोल रहा है कि तुम्हें बहुत देर इनमें लगे रहना है, बस 5-5 10-10 मिनट है ना एक का थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेना इसको, एंड दैट्स इट, तुम्हारा काम हो जाएगा। बाकी या यहीं तक थी आज की हमारी वीडियो, अगर पसंद आई है तो तुम्हें पता है क्या करना है, लाइक कर देना वीडियो को। चलो इस पे 7000 लाइक्स का टारगेट रख लेता है, कि तुम करवा दोगे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए आ गए इस चैनल पे, क्योंकि यहाँ पे ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियोस मैं डालते रहता हूँ जिनसे तुम्हारा गेम प्ले इंप्रूव होता रहता है, तुम्हें खेलने में मजा आता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.